पेज नमबर टू यूनिट नमबर वान दाजस्टिफ सिस्टम के अब डाजस्टिफ सिस्टम में सबसे पहले हम स्टडी करेंगे वाउट फाइफ बेसिक कैटिगरीज ओफ फूड विछ वी एट थिक है फर्स्ट कैटिगरी है कार्बोहाइट्रेट्स जैसे के आप शुगर स्टार्च जितनी वी फूड में आपकी शुगर कॉंटेंट होगा उसमें कार्बोहाइट्रेट्स प्रेजेंट होगे और बैसिकली यह क्या करते है एनर्जी देते हैं प्रोटीन्स यह बोडी बिल्डिंग है फूड की आपकी बोडी के लिए आपके ड में वी एक स्किन के लिए ऑपको हेल्जी रखते हैं और लास्ट में एक आटा है वाइटमेंद्स क्या है यह इंशनल था आपकी बोडी के लिए वह बहुत जरूरी है आप लोग उसमें वाइटमेंस A, वाइटमें B, वाइटमें K, वाइटमें C, वाइटमें D यह सब झो ह इस समय के लिए बहुत इंपोर्टन है अब उसके बाद आपका टॉपिक आता है लार्ज मॉलेकूल बिसी करी जितना भी हम फूड खाते हैं वह आपके लार्ज मॉलेकूल इसके लिए हम पढ़ेंगे इस दाजेशन प्रोसेस दाजेशन के मेन फूर प्रोसेस जो कि आपकी बॉड़ि जब फूर्ट इंटेक करती है तो उसके जो जो स्टेप्स इन्वॉल्वल वहते है इस डाजेशन फर्स आपका प्रोसेस आएगा मेकैनिकल ब्रेकडाउन तो चुटे चोटे पीस हो जाएंगे उसके बाद आती है तो चैमिकल ब्रेकडाउन कैसे होगी जितना भी आप फूट कहाएंगे आपकी बॉड़ी के अंदर स्टामक है बाइल है डिफरेंट और गॉल ब्लेडर है यह क्या करते हैं यह कुछ एसेड कुछ इंजाइम्स जो है आपके जितनी भी फूट आपने इंटेक की है तो इनका क्या हो जाएगा कैमिकल ब्रेकडाउन हो जाएगा उसके बाद आता है नेक्स टेप अब्सॉर्प्शन आपके जब सारे लाज मॉलेक्यूल में चेंज हो जाते हैं तो अब्सॉर्प्शन ऑफ स्मॉल मॉलेक्यूल अब्सॉर्प्शन होती है ताके आपकी बाड़ी इन अनर्जी फॉर्म उसको यूज कर सके लास्ट एप आता है रिमुवल ओफ इंसॉलिबल वेस्ट मटीरियल फॉम दा बाड़ी आपकी बाड़ी के लिए जो चीज जरूरी नहीं है आपकी बाड़ी उसको अपनी कर देती है उस वेस्ट मटीरियल को ठीक है अब आप लोग यह डायग्राम देखेंगे इस डायग्राम में विसी कली क्या शो हो रहा है आपको होल डायजसिस सिस्टम शो हो रहा है ठीक है सबसे पहले आप माउथ और टीथ यूज करेंगे अपने मेकानिकल ब्रेकडाउन के स्टम चसे उसके बाद एक पाइप लान आती है जिसको हम फूड पाइप लाइंग बी कहते हैं अगल्ट बेक रोडल्यू इस फेगिज्वज बीके है पूडे में चईजिए लिवर में निवर में सिटमक में गॉल ब्लेडर और इटर बोरय में और उसके बाद जब यह सारी अच्छा प्रेजिशन आपके ब्लड के अदर हो जाती है आपके ये वो अनर्जी की फॉर्म में आपके ब्लड में चला जाता है सारी अप्जरॉप्शन कम्प्रेट हो जाती है उसके बाद जो वेस्ट मेटेरियल विच यूर बॉड़ी डास नॉट वांट वोगो के चली जाती है वहां पर रेक्टम में और रेक्टम से देन एनस में एनस के जर कि आपने डे वन का काम करना है आप लोगोंने डाजेसिफ सिस्टम पढ़ लिया मैंने आपको समझा भी दिया अब आपने अपनी कॉपिस में राइड आन करने है क्वेस्टन आंसर ठीक है यह लॉग क्वेस्टन है फर्स्ट क्वेस्टन वट इस डाजेशन वट आर दा कर यह फोर स्टेप्स जो है इसका आंसर है ठीक है साथ आप इसकी डायग्राम भी अपनी कॉपि पर ड्रो करेंगे ठीक है और साथ आप इसकी डिटेल भी लिखेंगे यह इसका आंसर है थैंक यू आज के लिए इतना ही